दोस्तों यहाँ पे आप ध्यान से स्क्रीन पर देख सकते हैं, अगर आपको सच में पर्सनल loan का रिक्वायरमेंट है तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। यहाँ पे दोस्तों आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे कंपनी कहती है India instant personal loan application. जी हाँ दोस्तों, आज जिस एप्लीकेशन के बारे में मैं आपसे बात करने वाला हूँ, यहाँ पे आप पर्सनल loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, मोबाइल फ़ोन से अप्लाई कर सकते हैं, कहीं पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे देखेंगे आपका जो loan अमाउंट रहने वाला है दस हज़ार रुपये से लेकर आप यहाँ पे दो लाख तक का इंस्टेंट loan ले सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे हम टर्म ऑफ ऑफिस की बात करें, यानी दोस्तों इनका जो टेन्योर है इक्यानवे दिनों का शॉर्टेस्ट पीरियड है और लॉन्गेस्ट पीरियड आपको एक साल तक का देखने को मिलता है। यानी जो आपका ईएमआई है तीन महीनों से लेकर आप बारह महीनों तक आप अपना ईएमआई रख सकते हैं और अपने लिए पेमेंट कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे आपको इंटरेस्ट रेट देखने को मिलता है, जो कि कंपनी कहती है depend on the customer risk profile and loan period. यहाँ दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात कि जितना भी आप loan लेते हैं उसके ऊपर डिपेंड करता है कि आपको कितना इंटरेस्ट रेट लगाया जाता है। लेकिन इनका जो जेन्युइन इंटरेस्ट रेट है यहाँ पे आपको देखने को मिलता है। एनुअल इंटरेस्ट रेट की बात करें तो 15% से लेकर आपको 30% देखने को मिलता है। इसके बीच ही आपको लगाया जाता है जब भी आप loan के लिए अप्लाई करते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे अगर हम हैंडलिंग फ़ी के बारे में बात करें तो आपको जीरो हैंडलिंग फ़ी देना होता है। हैंडलिंग फ़ी के अंदर दोस्तों आपका जो प्रोसेसिंग चार्ज है, आपका जो जीएसटी है, ये सारा इंक्लूड हो जाता है। प्री क्लोजर फी, ये सारे कुछ इंक्लूड हो जाते हैं। तो यहाँ पे आपको कुछ भी पेमेंट नहीं करना होता है। अब दोस्तों आइए मैं आपको एक प्रैक्टिकल एग्जांपल के माध्यम से यहाँ पे समझाने की कोशिश करूंगा कि अगर आप इस एप्लीकेशन से अपना दिमाग में ख्याल बना लेते हैं loan के लिए, यहाँ पे मान के चलिए अगर आप दस हज़ार रुपये का loan लेते हैं, यहाँ पे आपको 25% एनुअल इंटरेस्ट पे करना होता है। यहाँ पे अगर बात करें टर्म की तो आपको इक्यानवे दिनों का यहाँ पे अगर आप loan लेते हैं तीन महीनों के लिए तो दोस्तों आपको यहाँ पे डिडक्ट किया जाता है जो हैंडलिंग फ़ी और इंटरेस्ट आपको जो लिया जाता है। यानी कहने का मतलब है कि इंटरेस्ट जो आपसे लिया जाता है करीब छः सौ चौबीस रुपये आपको इंटरेस्ट यहाँ पे पे करना होता है। साथ ही दोस्तों आपको टोटल ड्यू अमाउंट जो पे करना होता है तीन महीनों के बाद दस हज़ार छः सौ चौबीस रुपये आपको पेमेंट करना होता है। कहने का मतलब है दोस्तों कि कंपनी यहाँ पे कोई भी हैंडलिंग चार्ज नहीं लेती है, कोई भी प्रोसेसिंग चार्ज आपसे नहीं लेती है। बाकी अदर कंपनियों के बारे में हम बात करें तो वहाँ पे आपको प्रोसेसिंग चार्ज देना होता है, प्लस जीएसटी आपको 18% पे करना होता है। तो यहाँ पे आपको वो नहीं लगाया जाता है। यहाँ पे आप देखेंगे आपका पहला यहाँ पे इंस्टॉलमेंट देखने को मिलता है, सेकंड, थर्ड, आपको तीन इंस्टॉलमेंट यहाँ पे पे करने होते हैं अगर आप यहाँ पे दस हज़ार रुपये का loan लेते हैं। तो I hope so दोस्तों आपको एक छोटा सा क्लैरिटी मिल गया होगा कि अगर आप इस एप्लीकेशन के माध्यम से दस हज़ार रुपये का loan लेते हैं तो कितना आपको इंटरेस्ट पेमेंट करना होता है, कितना आपको टोटल ड्यू पेमेंट करना होता है। यहाँ पे दोस्तों ध्यान देने वाली बात है कि कंपनी बोलती है कि हम इंडिया का मोबाइल ऑनलाइन loan प्लेटफॉर्म है जहाँ पे हम अपने कस्टमर को high quality online credit loan service provide करते हैं।
आप अपने मोबाइल फ़ोन से इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, इवन आप अप्लाई कर सकते हैं अपने लिए होम लोन भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और अपने फाइनेंशियल प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं। यानी कंपनी फुल्ली डिपेंडेंट है, आपको किसी भी प्रकार को loan की आवश्यकता है, personal loan हो गया, होम loan हो गया, बिजनेस loan हो गया, ट्रैवलिंग के पर्पज़ से, वेडिंग के पर्पज़ से, तो सारा आपको यहाँ पे देखने को मिलता है। आप आराम से जिस भी पर्पज़ के लिए loan के लिए अप्लाई करना चाहते हैं यहाँ पे आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पे हम बात करें कि आपको loan अप्लाई करने के लिए कौन-कौन से चीज़ों का यहाँ पे आपको रिक्वायरमेंट देखने को मिलता है, तो सबसे नंबर वन पर दोस्तों आपको यहाँ पे देखने को मिलता है इंडियन होना चाहिए सिटीजन और एज आपका 18 से 50 साल के बीच होना चाहिए, तब जाके आपको यहाँ पे loan मिलने की चांसेस है। आपके पास पैन कार्ड और आधार कार्ड होना मस्ट है। एक मोबाइल नंबर होना चाहिए जो आपके पैन कार्ड से या फिर आधार कार्ड से लिंक होना चाहिए। आपके पास एक बैंक अकाउंट होना चाहिए और दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात कि आपका स्टेबल मंथली इनकम होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, स्टेबल मंथली इनकम कहने का मतलब है कि मान के चलिए आप कहीं पे जॉब करते हैं, पर मंथ आपको एक पर्टिकुलर डेट में आपकी सैलरी आती है, या अगर आप बिजनेस करते हैं तो आपके पास पैसे आते हैं, तो इस प्रकार से आपका स्टेबल मंथली इनकम होना चाहिए, तब जाके दोस्तों यहाँ पे आपको loan मिल सकता है। इनफैक्ट अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो यहाँ पे आपके लिए ये एप्लीकेशन नहीं है। यहाँ पे दोस्तों मैंने आपके लिए बहुत सारी वीडियो बनाई है जहाँ पे मैंने आपको बताया है कि अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो कैसे आप अपने लिए personal loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कैसे आप पैकेट मनी के लिए अप्लाई कर सकते हैं और जो भी आप पैसे लेते हैं उसको आप कैसे ईएमआई में चुका सकते हैं। तो उस वीडियो का लिंक मैं आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ पे दोस्तों आप जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं और अपने लिए loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। फिलहाल ये वीडियो उन लोगों के लिए होने वाला है जिन लोगों का स्टेबल मंथली इनकम है, कहीं जॉब करते हैं, बिजनेस करते हैं, उनके पास पैसे रहता है, तब जाके आप यहाँ पे loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आपको जिस एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं cash cow personal loan. जी हाँ दोस्तों, ये एक बहुत ही धांसू एप्लीकेशन है। यहाँ पे आपका जो भी फाइनेंशियल गोल है, फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, आपको loan की आवश्यकता है, यहाँ पे आपको आराम से loan मिल जाता है। एक ही चीज़ आपको यहाँ पे फुलफिल करना होता है, यहाँ पे आपका monthly stable source of income होना चाहिए, तब जाके आपको यहाँ पे loan आराम से मिल जाता है। यहाँ पे हम रेटिंग की बात करें तो 4.1 आपको रेटिंग देखने को मिलता है आउट ऑफ 5, जो कि एक बहुत बढ़िया रेटिंग आपको देखने को मिलता है। साथ ही यहाँ पे आपको डाउनलोड 1 लाख से ज़्यादा लोगों ने एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है। तो दोस्तों आइए अब मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ कि दोस्तों अगर आप सच में loan के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको कैसे अप्लाई करना होगा। तो चार स्टेप में दोस्तों आप यहाँ पे loan के लिए अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहला स्टेप दोस्तों आपको इंस्टॉल करना होगा प्ले स्टोर से cash cow एप्लीकेशन को, जो कि थोड़ी देर पहले मैंने आपको एप्लीकेशन को दिखाया भी है कि किस नाम से प्ले स्टोर से अवेलेबल है। यहाँ पे आप देखेंगे आपको उसके बाद loan एलिजिबिलिटी चेक करनी होती है अपने कुछ डॉक अपने कुछ डिटेल को फिल करके, जैसे कि आपका पैन कार्ड हो गया उसको फिल करके आप एलिजिबिलिटी को चेक करेंगे।
जैसे दोस्तों आप एलिजिबल हो जाते हैं, आपको अप्रूवल मिल जाता है, तो यहाँ पे आपको डिजायर loan का अमाउंट भरना होता है और अप्रूवल का आपको वेटिंग करना होता है। जैसे ही दोस्तों आपको अप्रूवल मिलता है, आपको अपना बैंक डिटेल सबमिट करना होता है। जैसे ही आप बैंक डिटेल को सबमिट करते हैं तो कुछ देर के अंदर दोस्तों आपका जो पैसा है, जितना भी आप loan का अमाउंट लेना चाहते हैं, आपके बैंक अकाउंट में डिस्पर्स कर दिया जाता है। तो I hope दोस्तों अगर आप सच में personal loan के अप्लाई करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव था, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको एक ऐसे एप्लीकेशन के बारे में बताया है जहां पे आपको आपका जो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, आपको loan की आवश्यकता है, वो आपका फुलफिल हो सकता है। I hope दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो प्लीज़ ये वीडियो को लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल पे आप नए हैं Subscribe करिए, घंटे के बेल को प्रेस करिए ताकि मेरी वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।